तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं साइंस का चैप्टर नौ। तो पहले हम पेन सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है? तो ये साइंस का मैं चैप्टर नौ कराने वाला हूँ। कराने क्या वाला हूँ? इसके मतलब पेज के प्रश्न उत्तर हम कराने वाले हैं। इसके बाद आपके बचेंगे अभ्यास के प्रश्न उत्तर, वो भी हम करा देंगे, ठीक है? इससे पीछे जो भी था पेज के प्रश्न, उन सभी का हम उत्तर करा चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, ठीक है? देख लेना जा करके। इससे पीछे जितने भी सारे चैप्टर हैं उन सभी को हम पढ़ा दिए हैं, Question Answer भी करा दिए हैं। सब लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या प्लेलिस्ट में जा करके थोड़ा सा डांडिया खेल लेना, ठीक है। तो आइए हम क्या करें भाई, एक एक क्वेश्चन लेते हैं और अब चिक स्टाइल में समझने का पूरा प्रयास करते हैं। इस प्रश्न में टोटल कितने प्रश्न हैं? तीन प्रश्न दिए गए, तीनों को हम कंसेप्ट के साथ समझते हैं। तो चलो भाई शुरू करते हैं। हाँ, पहला क्वेश्चन है लल्लू पंजू। इस क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं। क्वेश्चन क्या कहता है, किसी लेंस की एक डायोप्टर क्षमता को परिभाषित कीजिए, है ना। तो लेंस के क्षमता की यानी एक डायोप्टर, अगर आपसे कोई पूछे ना कि लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, तो आप कहना डायोप्टर। और लेंस की क्षमता को किस चीज़ से प्रेजेंट करते हैं भाई, तो पी से दर्शाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है किसी लेंस की एक डायोप्टर क्षमता को परिभाषित कीजिए। हमने उत्तर क्या लिखा कि एक डायोप्टर उस लेंस की क्षमता होती है जिसकी फोकस दूरी एक मीटर या सौ सेंटीमीटर होती है, ठीक है। ये इसका परिभाषा है। अगर आपसे कोई पूछे कि लेंस की क्षमता का फॉर्मूला लिखिए, आप क्वेश्चन आ जाए इसमें है, है ना, दो तीन क्वेश्चन उस पर हम सॉल्व करेंगे। तो लेंस की क्षमता को हम पी से दर्शाते हैं और इसका सूत्र क्या होता है भाई, तो आप कहना सर सौ बटे में एफ सेंटीमीटर। इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि कभी-कभी जैसे सौ दिया गया ना, कभी-कभी हो सकता है आपको मीटर में लाना हो, तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं कि एक बटे में एफ मीटर, ठीक है। दोनों फॉर्मूला हम यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एफ हमारे पास क्या होता है, फोकस दूरी होता है, ठीक है। एफ क्या होता है, फोकस दूरी। तो ये आपने समझ लिया मेरे भाई। अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न समझते हैं। देखिए ये न्यूमेरिकल, इसको हम सॉल्व करते हैं। क्या कहता है कि सबसे पहले तो यहाँ पे हम पहले हल लिख लेते हैं, उसके बाद एक क्वेश्चन को पढ़ेंगे। देखिए कहता है कि कोई उत्तल लेंस किसी सुई का वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब उस लेंस से 50 सेंटीमीटर दूर बनाता है, यह सुई उत्तल लेंस के सामने कहां रखी है, ये आपसे पहला पूछ रहा है, ठीक है। यदि इसका प्रतिबिंब उसी साइज का बना रहा है जिसका साइज का बिंब, यानी जिस साइज का बिंब, बिंब का मतलब क्या होता है, वस्तु होता है, ठीक है। जिस साइज का बिंब है लेंस की क्षमता भी ज्ञात कीजिए। मतलब आपको तो सबसे पहले लेंस की क्षमता ज्ञात करनी है, उसके बाद आ, कह रहा है कि लेंस के सामने कहाँ रखी जाए, यानी किस जगह पे रखी जाए कि जो वस्तु का साइज जो है वो समान हो और साथ वास्तविक तथा उल्टा हो। यहाँ पे कहता है ना कि वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब बने। प्रतिबिंब का मतलब छाया, ठीक है, प्रतिबिंब का छाया, बिंब का मतलब वस्तु और प्रतिबिंब का मतलब बिंब का जो छाया बन रहा है यानी फोटो बन रहा है, ठीक है। तो वही बात है यहाँ पे देखिए कि कोई उत्तल लेंस में है ना, कहता कोई उत्तल लेंस किसी सुई का वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब है ना उस लेंस से 50 सेंटीमीटर दूर बनाता है, ठीक है। यह सुई उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखी जाए ये आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका उत्तर हम दे रहे हैं। तो आप सबसे पहले लिखना कि उत्तल, उत्तल लेंस है ना, उत्तल लेंस में किसी भी वस्तु, वस्तु यानी बिंब, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब है ना, किसी वस्तु का प्रतिबिंब है ना, क्या है, वास्तविक तथा उल्टा, वास्तविक तथा उल्टा है ना, वास्तविक तथा उल्टा एवं, ये एवं है, आ, चल गया, थोड़ा सा मिटा ही देते हैं, है ना, एवं, चलो एवं किस साइज का भाई, एवं यदि इसका प्रतिबिंब उसी साइज का जैसा है वैसा ही, एवं, एवं उसी साइज का है ना, साइज का। एक मिनट मैं फोकस लॉक कर देता हूं, इधर उधर भाग रहा है, है ना, झिलमिलाहट नहीं होगी, ठीक है। एवं उसी साइज का प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब तब बनेगा, बनेगा जब 2F दूरी पर रखी जाए। 2F क्या है, दूरी पर रखी जाए, है ना, रखी जाए तभी बन सकता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम यहाँ पे ले लेते हैं, चलो ये उत्तल लेंस है हमारे पास, ठीक है, क्या उत्तल लेंस है, यहाँ पे हमारे पास है फोकस दूरी, इसका 2F, फोकस दूरी का दुगुना यहाँ पे, इसको मिटा, नीचे 2F लिखते हैं, इसको हमने मिटा लिया। हम क्या करते हैं, अरे तरीके, यहाँ पे लिखते हैं टू एफ, ठीक है। तो टू एफ पर रखा जाए, यहाँ पे कोई बिंब रख देते हैं, यानी कोई वस्तु रख देते हैं, ये ए और बी, ठीक है, ये हमने वस्तु रख दिया। तो जितना दूरी पर हम रखेंगे उतना ही अंदर हमारे पास क्या बनेगा भाई, प्रतिबिंब बनेगा, मतलब छाया बनेगा, इस बात को ध्यान रखना। तो ये भी हमारे पास टू एफ रहेगा और यहाँ पे एफ रहेगा, ठीक है। और ये हमारे पास कितना हो जाएगा भाई, ये ए बी हमारे पास, ये इस वस्तु का छाया हो जाएगा, यानी प्रतिबिंब हो जाएगा। कितना दूरी, 50 सेंटीमीटर पे है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, 50 सेंटीमीटर रख देते हैं। क्लियर, ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे तो एक आंसर हमने निकाल लिया कि टू एफ दूरी पर रखेगा तभी किसी वस्तु का प्रतिबिंब कैसा, वास्तविक एवं उल्टा होगा, ठीक है, एवं उसी साइज का होगा। कब, जब टू एफ पे रखा जाएगा तब, ठीक है। अब यहाँ पे कहता क्या निकालने के लिए, साथ में आ, लेंस की क्षमता भी ज्ञात कीजिए। तो कोई दिक्कत नहीं, हम लेंस की क्षमता ज्ञात कर लेंगे मेरे भाई, है ना। तो लेंस की क्षमता बराबर, लेंस की क्षमता को क्या चीज से दर्शाते हैं, पी से दर्शाते हैं। और पी बराबर फॉर्मूला क्या होता है भाई, 100 बटे में एफ सेंटीमीटर होता है, सबको पता है, अगर सेंटीमीटर में यहाँ लिख दिया तब। अब यहाँ पे 100 है तो 100 लिख लो, और बटे में एफ है, एफ यहाँ पे हमारे पास है, तो एफ कैसे निकालेंगे, तो सबको पता है कि टू एफ की दूरी आप देख रहे हो कितना, 50 सेंटीमीटर है, है ना। तो एफ कितना होगा भाई, है ना, तो भाई उसका आधा करेंगे तो 50 का आधा कितना, 25, ठीक है। तो यहाँ पे एफ के जगह पे 25 रख देंगे, 25 से काटो, 25 चौके 100 काट दिए, तो हमने यहाँ पे 4 लाया, तो ये 4 आया, तो P बराबर, तो P हमारे पास क्या है, लेंस की क्षमता है, तो लेंस की क्षमता का यूनिट हम लिखेंगे, क्या होता है, डायोप्टर, यानी 4 डायोप्टर इसका आंसर निकल करके आ जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। आपने देखा कि ए बी हमारे पास क्या है, इस लेंस से रखा हुआ है दूरी पर, कितना दूरी पर, 50 सेंटीमीटर दूरी पर, लेकिन ए बी क्या है, तो बिंब है, यानी वस्तु है कोई, इतना पे रखा है, तो वस्तु यानी बिंब को हम किस चीज से दर्शाते हैं, यू से दर्शाते हैं, यानी यू जो हमारे पास है ये बिंब की दूरी है, यानी वस्तु की दूरी है, रखा है उतना ही अंदर क्या होगा हमारे पास, प्रतिबिंब बनेगा, है ना, यानी उसकी छाया बनेगा। तो ये 50 सेंटीमीटर, तो ये भी 50 सेंटीमीटर होगा, इस बात को ध्यान रखना। तो यू का मान भी आप कह सकते हो क्या, 50 सेंटीमीटर है, है ना। इसमें एक चीज याद रखना कि अगर आपको अवतल लेंस और उत्तल लेंस को पता करना है कि किसमें हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं, है ना, तो देखो यहाँ पे जैसे उत्तल लेंस की बात हो रही थी तो उत्तल लेंस में क्या होता है, सारे चीज प्लस वाले होते हैं, और अवतल लेंस में क्या होता है, सारे चीज हम माइनस वाले ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि अवतल लेंस को ऐसे ऋणात्मक लेंस भी कहा जाता है। ओके, तो उसी पर एक क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ देखो तीसरा वही आ गया हमारे पास। तीसरा क्या कहता है, 2 मीटर फोकस दूरी वाले किसी अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए, यानी P आपको ज्ञात करना है, 2 मीटर फोकस दूरी वाले। तो हम यहाँ पे लिखेंगे हल, और फोकस दूरी हमारे पास 2 मीटर है, तो F बराबर 2 मीटर लिखेंगे? नहीं, क्योंकि भाई यहाँ पे प्लस लिखेंगे कि माइनस? हम लिखेंगे यहाँ पे माइनस। क्यों? क्योंकि अवतल लेंस की बात हो रही है। तो ये जो माइनस प्लस का चिन्ह लगाते हैं ना, बस इसकी प्रकृति बताती है कि ये कौन सा लेंस है, अवतल है या उत्तल है। माइनस लगा दिए तो समझ जाना कि हमारे पास अवतल है। तो दो मीटर फोकस दूरी, तो एफ बराबर दो मीटर हो गया। लेंस की क्षमता ज्ञात करनी मतलब पी बराबर, तो पी बराबर क्या होता है भाई, एक बट्टा में एफ अगर हम मीटर लिख दे तो, नहीं तो या इसे ऐसे लिख सकते हैं कि एक सौ बटा में एफ सेंटीमीटर लिखना होगा। क्लियर? एक, अब देखो यहाँ पे एक है तो एक और बट्टे में एफ के जगह पे माइनस के दो होगा, ठीक है। और पी बराबर पी यानी लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता का ऐसा मात्रक डायोप्टर डी होता है, ठीक है, हमने रख दिया। अब इसको ये हमारे पास आंसर आ गया एक बट्टे में माइनस के दो डायोप्टर, इसे आप भाग देना चाहें तो ऐसे माइनस के जीरो दशमलव पाँच आ जाएगा डायोप्टर, ठीक है, ये भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई। तो आपने इन तीनों प्रश्न को सॉल्व कर लिया। भाई देखो प्रश्न, इस प्रश्न में तो तीनों प्रश्न थे इसलिए तीन प्रश्न को सॉल्व किए। अब जो आगे आएंगे आपके अभ्यास के प्रश्न, उसमें काफी ज्यादा क्वेश्चन है, चौदह पंद्रह क्वेश्चन है, है ना, उन सभी का फिर एक जगह आ जाएगा one shot लेकर के, ठीक है। ये हमारे पास पार्ट थ्री था, और जो अभ्यास के प्रश्न हम सॉल्व करते हैं उसमें पार्ट वन part two हम नहीं लिखते हैं, सीधा one shot लिख देते हैं, ठीक है। तो सबका प्लेलिस्ट में जो है ना मिल जाएगा। आगे हम बढ़े, आगे बढ़े क्या, बाय।